हेलो दोस्तों, हम हॉट क्वेश्चन डिस्कस कर रहे थे relation और function के। इस हॉट क्वेश्चन की सीरीज के चलते आज क्वेश्चन नंबर 24 देखने जा रहे हैं हम। हॉट क्वेश्चन का मतलब ऐसे क्वेश्चन जो IIT JEE mains और एनडीए दोनों ही एग्जाम के अंदर आ चुके हैं, तो आप समझ सकते हैं कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़े, मैं आपको बता देता हूं, हम सेट को कंप्लीट कर चुके हैं, relation भी हमने कंप्लीट कर लिया, अभी function से रिलेटेड क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं। तो इससे पहले की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो उनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज का हॉट क्वेश्चन। तो आज का जो हॉट क्वेश्चन है वो आपको गिवन है, let f x equals to two x raise to power n plus lambda और lambda is belongs to R. ठीक है, लैम्डा कोई स्केलर है जो कि रियल नंबर में बिलोंग कर रहा है और n is belongs to capital N। Capital N का मतलब है सेट ऑफ नेचुरल नंबर। तो यहाँ पर इस n की वैल्यू जो होगी वो कोई नेचुरल नंबर होगी। साथ ही आपको गिवन है function की फोर पर वैल्यू कितनी 133 और function की फाइव पर वैल्यू कितनी गिवन है two two fifty five. Then the sum of all the positive integers divisor of this, इसका जो रिजल्ट आएगा ना, और वो जो रिजल्ट आएगा वो जितने भी नंबरों से डिवाइड होगा, मतलब जो उसके डिवाइजर्स होंगे उनका सम आपको फाइंड आउट करना है। ठीक है, ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपका जेई के अंदर 25 जनवरी 2023 के अंदर और एनडीए में 2021 में एनडीए वन के एग्जाम में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन। तो देखिए क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखने के लिए क्वेश्चन साफ क्लियर बता रहा है भाई, एक तो आपको ये गिवन है, दूसरा आपको ये गिवन है, तो हम इन दोनों को ही फाइंड आउट कर लेते हैं। मतलब एक बार इस function में हम x की जगह सब्सटीट्यूट कर लेते हैं फोर, तो अगर हम फोर रखते हैं तो ये हो जाएगा एफ फोर और यहाँ पर हो जाएगा two four raise to power n और प्लस क्या हो जाएगा भाई लेमडा। अब एफ फोर की वैल्यू आपको गिवन है वन थर्टी थ्री, तो मैं इसको लिख सकता हूँ one thirty three equals to two four raise to power n plus lambda, और ये आपकी इक्वेशन क्या बन गई फर्स्ट। सेकंड आपको गिवन है एफ फाइव की वैल्यू, तो अब की बार हम इस function में x की जगह फाइव रिप्लेस कर देते हैं, तो ये बन जाएगा आपका एफ फाइव टू एक्स की जगह मैंने फाइव रिप्लेस कर दिया raise to power n plus lambda. अब एफ फाइव की वैल्यू आपको गिवन है टू ट्वेंटी फाइव, ठीक है, और यहाँ पर हो जाएगा two five raise to power n plus lambda, और ये आपकी इक्वेशन क्या बन गई सेकंड। अब इन दोनों इक्वेशन को सिंप्लीफाई करके हम लैम्डा और म्यू की सॉरी एन की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं। तो इक्वेशन फर्स्ट में से सेकंड को या सेकंड में से फर्स्ट को आप सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, ठीक है, तो सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं इक्वेशन वन फ्रॉम सेकंड, ठीक है, इक्वेशन फर्स्ट को हम सेकंड में से सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पर two twenty two fifty five में से माइनस कर देंगे वन थर्टी थ्री को, और इधर two five raise to power n plus lambda में से इसमें से इसको माइनस और इसमें से इसको माइनस, तो इसको माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा two four raise to power n, बाहर माइनस का साइन है, अंदर के साइन चेंज होंगे। देखिए ऐसा करने से लैम्डा कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। 55 में से 133 को जब हम माइनस करेंगे तो यहाँ से बचेगा हमारा 122 Equals to two five raise to power n minus two four raise to power n, ठीक है, ये बचेगा। अब देखिए यहाँ पर टू आपको कॉमन दिख रहा है तो इधर आके डिवाइड हो जाएगा वो, तो 122 को हम 2 से क्या कर देंगे डिवाइड, उधर बचेगा हमारा five raise to power n minus four raise to power n, और ये 61 पर कैंसिल आउट हो गया। तो फाइनल जो आपको रिजल्ट मिला five raise to power n minus four raise to power n equals to sixty one. अब यहाँ से हमें एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो एक तरीका तो ये है कि आप direct substitution method, hit and trial method use कर लीजिए। अगर एन की वैल्यू मैं वन रखता हूँ, अगर मैं एन की वैल्यू वन रखता हूँ तो मेरे पास five raise to power one, four raise to power one not equals to sixty one आएगा, क्योंकि फाइव माइनस फोर वन बचेगा, जबकि ये तो कह रहा है सिक्सटी वन के, तो एन की वैल्यू इसका मतलब वन नहीं है। उसके बाद हम टू सब्सटीट्यूट कर लेते हैं तो five raise to power two, four raise to power two equals to sixty one, तो five raise to power two twenty five और ये हो जाएगा आपका सिक्सटीन, ये भी सिक्सटी वन के इक्वल नहीं आएगा, ठीक है, यहाँ से भी सिक्सटी वन के इक्वल नहीं आ रहा है। तो अब की बार हम एन की वैल्यू थ्री सब्सटीट्यूट कर लेते हैं तो five raise to power three, four raise to power three equals to sixty one, तो ये हो गया आपका one twenty five minus sixty four और इक्वल्स टू क्या आ जाएगा सिक्सटी वन। इसमें से जब आप इसको माइनस करेंगे तो sixty one equals to sixty one आ रहा है, मतलब n इक्वल्स टू थ्री जो है वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। तो n की वैल्यू तो आपके पास कितनी आ गई थ्री। अब इस n की वैल्यू को या तो इक्वेशन फर्स्ट में या सेकंड के अंदर सब्सटीट्यूट कर दीजिए, उससे लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी। तो हम फर्स्ट के अंदर ही सब्सटीट्यूट कर रहे हैं n equals to three in equation one, ठीक है, फर्स्ट में रख रहे हैं। तो यहाँ पर है हमारे पास भाई one thirty three equals to two into four raise to power n, n को मैंने थ्री से रिप्लेस कर दिया और प्लस में मेरे पास कितना है लैम्डा, तो यहाँ से हो जाएगा one thirty three two four raise to power three, four four जा सिक्सटीन और सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर आ जाएगा भाई यहाँ पर, ठीक है, और प्लस में क्या आ गया लैम्डा, तो ये हो जाएगा आपका one thirty three equals to one hundred twenty eight और प्लस में क्या होगा लैम्डा, तो one thirty three minus one twenty eight equals to lambda, यानी कि लैम्डा इक्वल्स टू आपके पास कितना आ गया फाइव। तो लैम्डा की वैल्यू फाइव और एन की वैल्यू थ्री आ गई। इस function में हम इसको रिप्लेस कर देते हैं तो function हमारा क्या बन गया, एफ एक्स हमारा क्या बन गया भाई two x raise to power three और लैम्डा आपका कितना आया था फाइव, ठीक है, ये फाइनल function बना। अब इस function पर हम इन दोनों की वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं और हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा। तो चलिए करते हैं इनकी वैल्यू कैलकुलेट। तो भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो function एफ थ्री दिखाई दे रहा है, मतलब एक तो हमें एफ थ्री की वैल्यू चाहिए तो हम एक्स की जगह थ्री रिप्लेस कर देते हैं इस function में, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका टू इंटू एक्स की जगह मैंने थ्री रिप्लेस कर दिया और थ्री प्लस फाइव, इसको जब सोल्व करेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन प्लस फाइव, तो ये हो जाएगा आपका फिफ्टी फोर प्लस फाइव, यानी कि क्या आ गया फिफ्टी नाइन आ गया है, ठीक है। ऐसे ही आपको एफ टू की वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो एक्स की जगह हम टू सब्सटीट्यूट कर देते हैं, तो ये हो जाएगा आपका two into two raise to power three eight plus five, यानी कि सिक्सटीन प्लस फाइव, और सिक्सटीन प्लस फाइव कितना हो गया ट्वेंटी वन। अब एफ थ्री में से एफ टू को सब्ट्रैक्ट कर रखा है तो F three minus F two, एफ थ्री आपके पास है फिफ्टी नाइन और एफ टू आपके पास आया है twenty one, nine minus one eight और थ्री थर्टी एट आ गया, ठीक है। तो इसकी जो वैल्यू है आपके पास वो कितनी आएगी, थर्टी एट आएगी। अब देखिए क्या बोला था इसने, सम फाइंड आउट करना है किसका, इसके पॉजिटिव इंटीजर डिवाइजर्स का। तो देखिए थर्टी एट किस किस से डिवाइड होगा, देखिए वन से तो सभी डिवाइड होते हैं, उसके अलावा ये किससे डिवाइड हो रहा है आपका, टू से भी डिवाइड हो रहा है, ठीक है। टू के बाद थ्री से, फोर से, फाइव से, सिक्स से नहीं होगा, सेवन से नहीं होगा, सीधा नाइनटीन से होगा ये, ठीक है, नाइनटीन से हो जाएगा। उसके बाद कितने से हो जाएगा, थर्टी एट से। तो इन सभी का हम क्या कर लेते हैं, सम। ये इसके डिवाइजर फाइंड आउट कर लिया हमने, तो इनका सम करेंगे, ये फोर्टी और ये फोर्टी वन और नाइन फिफ्टी सिक्सटी आ जाएगा। ठीक है, हमें जाना होगा ऑप्शन ए के साथ, option A is a correct answer, ठीक है। तो वीडियो हेल्पफुल लगी तो एक लाइक जरूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अब तक नहीं किया है तो, दोस्तों से शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।